क्या हमारे हीरोज इस चैलेंज को कम्लीट कर सकते हैं या नहीं वेलकम बैक गाइस टू माई यूटूब चैनल और मैं आज चुका हूँ एक और मज़ेदार वीडियो लेकर और आज की वीडियो में हम चैलेंज करेंगे हमारे हीरोज को तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर मैंने लगा रखे हैं कुछ मल्टी मोटार्स और कुछ ट्रैप्स और बीच में हमारा टाउन हॉल 15 तो गाइस को मैंने नाम दे रखा है देथ बेड तो गाइस हम क्या करेंगे कि अपने एक एक करके हीरोज को डिप्लॉय करें तो चलते हैं गाइस अटेक की तरफ तो मैं आ गया हूं देथ बेड की एंटरेंस पे और जो हमारा फर्स्ट कंडिडेट है वह है किंग इसको डिप्लॉय करते हैं चलो कि अगर तो काइस फ्रेंकली स्पीकिंग किंग ने टान हॉल तो इजली फोड़ दिया लेकिन हमारे मल्टी मोटार्स को क्लियर नहीं कर पाया तो देखते हैं हमारी कुईन इस चैलेंज को कम्प्लीट कर पाती है तो चलते हैं अपने अटेक की तरह तो गाइस आ चुका हूं मैं अपने देथ बेड के पास वापिस से और टिपलाए कर रहा हूं अपनी कुई तो गाइस कुईन की बात ना ही करें तो बहतर है क्योंकि उसने तो किंग के मुकाबले कुछ भी नहीं किया किंग ने हमारे अटलीस्ट टाउन होल तो डिस्ट्रॉय कर यह दिया था कुईन की अबिलिटी इतनी ज्यादा काम नहीं है उसके तो जो हमारा नेक्स्ट केंडिडेट है वह है ग्रेंड वाडन तो चलिए नेक्स्ट अटैक की तरह और एंड हीर आइगो फ़र दी ग्रेंड वाडन तो गाइस हमारे ग्रेंड वोडन भी कुट्टा बनकर वापिस आगाए टानॉल 11 पे खुलते हैं फिर भी खास कुछ अच्छा किया नहीं पर हम जादा ध्यान ना देते हुए चलते हैं अपने नेक्स्ट केंडिडेट की तरह जो की है रॉयल चैंपियन तो देखते हैं यह असली में रॉयल है यह सिर्फ नाम में ही रॉयल है तो चलते हैं अपने नेक्स्ट अटेक की तरह तो वापिस से देथ बैड आ गया और रॉयल चैंपिंगो मैंने कर दिया डिप्लॉय रॉयल चैंपियन भी थोड़ी डिली पड़ गई और हमारे इस देथ बैड चैनेंज का जो विनर है वो अफकोस है हमारा बार्बेरियन किंग क्योंकि उसने टान हॉल एट लिस्ट वोड दिया था तो एक बार देखते हैं हम सारे रोज को एक साथ डिप्लॉय करेंगे और देखेंगे कि देथ बैड तब टिक पाता है या नहीं तो गास अब पहले हम डिप्लॉय करेंगे अपने किंग को तेंग कुईन फिर ग्रेंड वोड़न ना रॉयल चैंपियन अब सबकी अबिलिटी में लखेंगी अब तो भाइयो इस डेथ बैड को तो हमारे सारी हीरो में मिलके लेटा दिया लेकिन अकेले अकेले इसका कुछ नहीं बिगाड पाए तो गास ये थी आज की वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन पीस